तुलसी कब नहीं, तुलसी की पत्ती कब नहीं तोड़नी चाहिए, तुलसी दल कब नहीं तोड़ना चाहिए, और तुलसी में जल कब नहीं चढ़ाना चाहिए। ये दोनों चीज आज हम बताएंगे, क्लियर कर रहे हैं, महत्वपूर्ण है। इसका शीर्षक आप रख सकते हैं जो आप लोग समझ रहे हैं, सुन रहे हैं, क्यों नहीं चढ़ाते हैं इस दिन हम तुलसी का जल, तुलसी को जल क्यों नहीं तोड़ते हैं तुलसी दल इन दिनों में। विशेष बातें हैं। आप लोगों ने सुना होगा कि रविवार को न तो तुलसी को जल दिया जाता है और न तुलसी दल ग्रहण किया जाता है, तोड़ा नहीं जाता। रविवार को भी हम ये कार्य नहीं करते हैं, ekadashi को भी नहीं करते हैं। ekadashi को भी न तो जल देना चाहिए तुलसी में और न रविवार को जल देना चाहिए और न तुलसी दल तोड़ना चाहिए। रीजन, तुलसी महारानी को अपने गोविंद से बहुत प्रेम है, बहुत प्रेम है। आप नहीं समझोगे इस प्रेम को। कई लोग, क्योंकि हमारे ब्रज में कहते जाकी फटी न पाम बेवाई बोका जाने पिए भाई, जिसने कभी भगवान से प्रेम नहीं किया वो उस महत्व को नहीं समझेगा। लेकिन बहुत स्पेशल बात है ये। आप सबने सुना होगा देव उठनी ekadashi. हम्म देव उठनी ekadashi में ये विशेष क्यों है? क्योंकि देव उठनी ekadashi में तुलसी शालिग्राम विवाह होता है, होता है ना, विशेष दिन है। तुलसी शालिग्राम विवाह होता है देव उठनी ekadashi को, इसलिए विशेष है। अगर हम लोग थोड़ी सी बातों को जाने, विवाह के समय दूल्हा दुल्हन को भी व्रत रखना होता है, उनके कन्यादान करने वालों को भी व्रत करना होता है। भगवत प्राप्ति के लिए तुलसी महारानी हरेक ekadashi का व्रत करती हैं। ध्यान से सुनना इस बात को।
भगवान के प्रेम को प्राप्त करने के लिए, प्रेम को बनाए रखने के लिए तुलसी महारानी ekadashi का व्रत करती हैं। और ekadashi के व्रत का सर्वश्रेष्ठ तरीका है कि निर्जला ekadashi व्रत किया जाए। हर एक ekadashi निर्जला किया जाए, यह सबसे बेस्ट तरीका है। उससे थोड़ा सा नीचे वाली सीढ़ी का है जल पी के रहा जाए। और आजकल तो व्रतों की खैर बात ही मत करो, आजकल व्रत की बात कर दी तो <laughs> जन पता नहीं क्या क्या खाते, हलवा तक बनते हलवा, अब क्या कहें छोड़ो। प्रत्येक ekadashi को तुलसी महारानी निर्जला व्रत रखती हैं भगवत प्रेम की प्राप्ति के लिए। तो उस पौराणिक बात करें, पुराणों का प्रमाण है इसमें। इसलिए अगर हम ekadashi के दिन तुलसी महारानी को जल चढ़ाएंगे तो उनका व्रत टूट जाएगा और उनके उस व्रत के टूटने का दोष तुम्हें लगेगा। इसलिए कभी भी तुलसी महारानी को ekadashi के दिन न तो जल चढ़ाना चाहिए और ना ही तुलसी दल लेना चाहिए, और ना सिर्फ ekadashi को अपितु प्रत्येक रविवार को भी मां तुलसी व्रत रखती हैं। हर रविवार को शास्त्रों के अनुसार रविवार के दिन तुलसी जी को जल नहीं चढ़ाना चाहिए। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार रविवार के दिन तुलसी माता भगवान विष्णु जी के लिए निर्जला व्रत रखती हैं। रविवार के दिन उन्हें जल चढ़ाने से उनका व्रत खंडित हो जाता है। इसलिए कभी भी हमें रविवार के दिन भी, अच्छा वो हर हफ्ते में एक दिन निर्जला व्रत रखती हैं, बताओ हफ्ते में सात दिन में से रविवार को भी निर्जला व्रत रखती हैं। निर्जला काय के लिए? भगवान विष्णु के लिए। और हम ekadashi का भी व्रत कर लें तो हम कहते हैं बहुत व्रत हो गया महाराज, हमसे नहीं हो पाता, एक रख लें दो नहीं हो पाते। तो खैर हम यहाँ व्रत की आपकी बात नहीं कर रहे, महारानी की बात कर रहे हैं, तुलसी महारानी की। तो रविवार को और ekadashi को न तो तुलसी महारानी को जल दें और न तुलसी दल ग्रहण करें। इन दोनों ही दिनों से पहले तुलसी क्योंकि तुलसी के बिना भोग नहीं लगेगा। इसलिए पहले ही शनिवार को ही, और वो भी इवनिंग टाइम में ना करें, उससे पहले ही कर लें। तुलसी लेके रख लें और वो तुलसी में थोड़ा, वैसे तुलसी स्वयं सिद्ध पवित्र है, उसे क्या अशुद्ध होना, तो उसे फिर भी जल लेकर थोड़ा जल छिड़क कर भगवान के भोग इत्यादि में प्रयोग कर सकते हैं। तो ऐसे तुलसी का आप जल चढ़ा सकते हैं तुलसी को, और तुलसी दल ग्रहण कर सकते हैं। बोलो राधे राधे।